अगर आप एक कंटेंट क्रिएटर हो, आपका यूट्यूब चैनल है, आप ऑडियो काफ़ी ज़्यादा रिकॉर्ड करते हो या फिर आप प्रोफेशनली इवेंट्स या वेडिंग्स में काफ़ी ज़्यादा इंटरव्यूज़ या वीडियो रिकॉर्ड करते हो, मेरे हिसाब से ये वीडियो आपके लिए काफ़ी यूज़फुल होने वाला है। Because अभी जो मैं माइक यूज़ कर रहा हूँ, आपको पूरी वीडियो में rode wireless go 2 से ही ऑडियो मिलेगा, because that's what I am using. और इस वीडियो में मैं आपको 5 या 6 ऐसे लाइक कमाल के फीचर्स बताने वाला हूँ जिस वजह से मुझे लग रहा है कि this could be the best available option be it in professional या may be semi professional range में अगर हम वायरलेस सिस्टम की बात करते हैं। उसका रीज़न क्या है? Because जब से वायरलेस गो 1 आया था, जो पहला वर्जन था, जैसे ही लॉन्च हुआ था मैंने खरीद लिया था। आपने मेरी मेजॉरिटी वीडियोस पिछली 1-1.5 साल में जो ऑडियो सुना है वो मोस्टली मैंने वायरलेस गो यूज़ करके ही यूज़ करा है। बट ऐसे कुछ रीजंस रहे जिस वजह से rode 2 में मुझे अपग्रेड करना पड़ा और उसका सबसे बड़ा रीज़न है 2 ट्रांसमीटर। सो अभी क्या हो रहा है, जो मैं वीडियो बना रहा हूँ, ऑडियो आ रहा है, एक ये यूनिट है which is receiver और साथ में एक ट्रांसमीटर है और मुझे एक और एडिशनल ट्रांसमीटर मिलता है जिसको मैं यूज़ कर सकता हूँ। तो आपने मेरे चैनल पे देखा होगा मैंने कुछ ऐसी वीडियोस करी हैं जहाँ पे 2 लोग रहते हैं, हम 1 to 1 आपस में बहुत लंबे ड्यूरेशन के लिए बातें करते हैं। अब ऐसी सिचुएशंस में क्या होता है कि मुझे 2 माइक्स यूज़ करने पड़ते हैं और 2 इनपुट्स लगते हैं। But with Rode Wireless Go 2 मैं यहाँ पे क्या कर सकता हूँ, 2 ट्रांसमीटर हैं, एक मैंने पहन लिया, दूसरा सेकंड पर्सन पहन सकते हैं जो मेरे साथ बात कर रहे हैं। और इसका बेनिफिट क्या होगा, ये सिंगल रिसीवर में ऑडियो जाएगा, जैसे अभी ये कैमरा में जा रहा है तो मुझे 2 अलग अलग यूनिट्स नहीं चाहिए रिसीव करने के लिए। ये 2 यूनिट्स हैं, इन दोनों का जो ऑडियो है वो सिंगल यूनिट में आएगा। और यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है, आप एज अ मोनो ऑडियो भी रिकॉर्ड कर सकते हो और स्टीरियो में भी रिकॉर्ड कर सकते हो। अब ये सिंगल ट्रांसमीटर अभी यूज़ हो रहा है तो मैंने इसको मोनो में डाल दिया, बट अगर मैं नीचे के जो 2 बटन हैं इनको 3 सेकंड तक प्रेस करके रखूँगा तो मैं स्टीरियो मोड में चले जाऊँगा। और अब यहाँ पे क्या होगा, पहला जो ट्रांसमीटर है वो लेफ्ट चैनल पर रिकॉर्ड होगा, दूसरे ट्रांसमीटर का ऑडियो राइट चैनल में होगा। और मुझे पोस्ट प्रोसेसिंग में बहुत ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटी मिलती है कि मैं आराम से कट करके कुछ जगह से जो ऑडियो है वो ऊपर नीचे कर सकता हूँ। नेक्स्ट मैं बात करना चाहूँगा ऑन बोर्ड रिकॉर्डिंग, और ये एक ऐसा फीचर है जब मुझे पता लगा rode wireless go 2 में फाइनली आ चुका है, I had to go for it. और उसका मतलब क्या है, बेसिकली आप अभी क्या हो रहा है, ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है, ठीक है। अभी ये जो मेरा ट्रांसमीटर है इसको मैंने ऑन बोर्ड रिकॉर्डिंग ऑन करा हुआ है, कैसे करना है वो मैं बताऊंगा। अब मान लो कि हम वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं, ऑडियो रिकॉर्ड हो रहा है, किसी वजह से अगर हमारा ये निकल गया, अभी मेरा जो रिसीवर है वो कैमरा से कनेक्टेड नहीं है, मुझे दिख रहा है लेवल 0 है, कुछ ऑडियो नहीं आ रहा, बट फिर भी आप सुन पा रहे हो because ये जो ट्रांसमीटर है इसमें मैंने ऑन बोर्ड रिकॉर्डिंग ऑन कर रखा है। और उसका मतलब क्या है कि जो आपके ट्रांसमीटर्स हैं इनके अंदर आप as a backup audio record कर सकते हो। और जब आप इस ट्रांसमीटर को अपने पीसी या लैपटॉप में कनेक्ट करोगे यूजिंग the road app, जो rode का अपना एप्लीकेशन आता है, आप जैसे ही कनेक्ट करोगे आपको जो ऑडियो फाइल है, आपके पास ऑप्शन रहता है, अगर आप कंप्रेस्ड वर्जन लेते हो तो आप 40 आवर्स 40 घंटे तक रिकॉर्ड कर सकते हो इस तरह से ऑडियो को। और अगर आप अनकम्प्रेस्ड यूज़ करते हो तो आप अप टू 7 आवर्स का ऑडियो रिकॉर्ड कर सकते हो। And that is not just it. मान लो अगर मैं सिर्फ एक ट्रांसमीटर को यूज़ करना चाह रहा हूँ, मुझे कुछ वॉइस ओवर रिकॉर्ड करना है, मैं नहीं चाहता कि मैं अपने इस रिसीवर को भी ऑन करूँ और किसी से कनेक्ट करूँ। सिंपली मैं अपने पीसी से कनेक्ट करूँगा, rode एप्लीकेशन से मैं इसका रिकॉर्डिंग ऑन कर दूंगा। अब जैसे ही मैं इसको डिसकनेक्ट करूँगा पीसी से और ऑन करूँगा, इसका रिकॉर्डिंग ऑन हो जाएगा और मैं जितना भी ऑडियो बोलूँगा, जो भी रिकॉर्ड करूँगा, वापस पीसी में कनेक्ट करने से मैं उस ऑडियो फाइल को यूज़ कर सकता हूँ। Up to 40 hours compressed version और 7 घंटे तक नॉन कंप्रेस्ड वर्जन। मान लो किसी वजह से ऑडियो बैकअप आप लेना चाहते हो, नॉर्मली हम क्या करते हैं, 2 माइक्स लगाते हैं, तो अब मेरा सिंगल ट्रांसमीटर के साथ ही बैकअप भी रिकॉर्ड हो रहा है और ओरिजिनल ऑडियो भी आ रहा है। And at the same time मैं सिर्फ एक ट्रांसमीटर को एज अ माइक्रोफोन भी यूज़ कर सकता हूँ। अब अगला पॉइंट जो मैं बात करना चाहूँगा वो है रिसीवर और ट्रांसमीटर का डिस्टेंस रेंज, मतलब कितने डिस्टेंस तक आप जा सकते हो बिना ऑडियो में कुछ इंटरफेरेंस आए। सो बेसिकली जो rode क्लेम करता है that is around I think 656 feets, I think 20 metre का डिस्टेंस है।
So this is how the audio sounds इस Rode wireless Go 2 mic से। और अभी मैं अपनी छत पे आया हूँ कुछ टेस्टिंग करने के लिए डिस्टेंस की, तो मैंने सोचा क्यों ना एक इस तरह का टेस्ट भी कर लिया जाए जहाँ पे अगर आप सिर्फ व्लॉगिंग के लिए ही Rode Wireless Go 2 में इन्वेस्ट करना चाहते हो तो ऑडियो कैसा है, क्या आपको बेनिफिट मिलते हैं। बट ये तो एक डिस्टेंस हो गया जहाँ मैंने कैमरा पकड़ा और मैं बोल रहा हूँ, बट क्या हम इसको अगर 50 या 60 70 फीट दूर लेके जाते हैं तब कैसे परफॉर्म करता है, let's check it out. तो अब डिस्टेंस चेक करते हैं कि कितना दूर मैं जाता हूँ और ऑडियो कैसा रहता है, क्या बीच में क्रैक होता है या नहीं। So this is me moving backwards, और अगर कहीं बीच में ऑडियो कट होता है कुछ होता है आपको पता लग जाएगा। अभी मैं बैक दिखा के चल रहा हूँ, सो let's see अगर ये जो इंटरफेरेंस है if this is causing any मतलब ऑडियो कहीं बीच में क्रैक हो रहा है या नहीं। तो अभी मैं ऑलमोस्ट 40-50 फीट्स दूर आ चुका हूँ जितना मुझे अंदाज़ा लग रहा है। यहाँ पे मैं सर्कल कर दूंगा मैं एग्जैक्टली कहाँ पे हूँ। And I think this is right now 70 feets, और इतनी विजिबिलिटी के दूर तो आप जाओगे भी नहीं अगर आप वीडियो शूट कर रहे हो। मीनवाइल ये एक वीडियो सैम्पल है, तो तब तक आप मेरे इंस्टाग्राम पे जाके मुझे फॉलो कर सकते हो the.photography.blogger। And I am hoping अभी तक ऑडियो जो है, इवन अगर मैं दूर गया पास आ रहा हूँ तो ब्रेक हुआ है नहीं हुआ ये सब आप देख चुके होगे। This is only single take video, तो जो भी है it is in front of you guys.
तो जैसे आपने देखा मैं ऑलमोस्ट 70-80 फीट दूर गया था यूजिंग the transmitter on my collar और काफ़ी क्लियर एकदम बिना किसी डिस्ट्रैक्शन के या बिना ऑडियो कट हुए मैं इस पूरे वीडियो को फिल्म कर पाया था। तो अगर आप व्लॉगर हो, आप कंटेंट क्रिएट करते हो और किसी सिचुएशन में रिक्वायर्ड है कि आपको काफ़ी डिस्टेंस पे जाना है, I think Rode Wireless Go 2 काफ़ी बढ़िया से काम करता है इन सिचुएशंस में। अब एक सबसे बड़ा रिस्ट्रिक्शन मुझे लगता था rode wireless go जो मैं पहला वर्जन यूज़ कर रहा था कि मैं सिर्फ इसको यूज़ कर पाता था एज मतलब अपने कैमरा में, मैं मोबाइल या आईफोन में यूज़ नहीं कर पाता था। बट थैंकफुली rode ने ये चीज़ सुना, बहुत लोगों का फीडबैक था and now with Rode Wireless Go 2 आपको पहले ऑप्शन मिलता है, आप 3.5 mm TRS Jack use कर सकते हो अपने कैमरा के लिए, जैसे मैं अभी कर रहा हूँ। उसके अलावा आप अपनी कंपेटेबल केबल यूज़ करके अपने एंड्रॉयड इवन अपने आईफोन या iOS version में इस रिसीवर को अटैच कर सकते हो और आप अपनी ऑडियो रिकॉर्ड कर सकते हो। मैंने मैकबुक में भी ट्राई करा है, PC में भी ट्राई करा है, एंड्रॉयड फ़ोन एंड आईफोन सारे डिवाइसेस में ट्राई कर रहा है और ये डिटेक्ट हो रहा है, तो आप उसको यूज़ कर सकते हो। बस आईफोन के लिए मेक श्योर करना आप जो केबल ले रहे हो it has to be compatible, otherwise I think एक क्रॉस प्लेटफॉर्म कंपेटेबल है। तो अगर मैं वॉइस ओवर करना चाह रहा हूँ, मैं व्लॉगिंग कर रहा हूँ मोबाइल से and at the same time मैं कैमरा से रिकॉर्ड कर रहा हूँ। और एक सबसे बड़ा यूजफुल फीचर जो नॉर्मली ऑनलाइन कॉन्फ्रेंसेज में होता है और वो होता है अपने आप को म्यूट करना। नॉर्मली हमें माउस से टैप करके म्यूट करना पड़ता है, यहाँ पे ऑन बोर्ड आपको फीचर दिया गया है। आप यहाँ पे बेसिकली अपने चैनल को सेलेक्ट कर सकते हो। अगर मैं सेकंड ट्रांसमीटर सेलेक्ट करता हूँ तो अगर मैं वापस अनम्यूट करता हूँ तो इस हिसाब से आप म्यूट अनम्यूट कर सकते हो, जो अगेन बहुत यूजफुल फीचर है। लास्ट में मैं दो और एडिशनल फीचर आपको जल्दी से बताना चाहूँगा। सबसे पहला है बैटरी। मैंने देखा है बैटरी में काफ़ी इंप्रूवमेंट हुआ है। एनीवे जो मैं rode wireless यूज़ कर रहा था पहले उसका इतना बैटरी था कि मैं 2 हफ्ते बिना चार्ज करे यूज़ कर लेता था, बट इसमें अराउंड मैंने देखा 1-1.5 घंटे का बैटरी एक्सटेंड हो चुका है, which is actually a good thing. और लास्टली मैं ये भी पॉइंट आउट करना चाहूँगा, ये जो विंडशील्ड था ना, जो मेरा पहला वर्जन है वो यूजलेस था, लगाते ही वो बाहर आ जाता था। तो यहाँ पे इन्होंने फाइनली लॉकिंग मैकेनिज्म दे दिया है। मैं पुश करके इसको इस तरह से अगर रोटेट करता हूँ इन the direction जो यहाँ पे दिया हुआ है तो इस तरह से लॉक हो जाएगा और अब मैं इसको जितना भी खींच लूँ ये बाहर नहीं आएगा। सो एक्चुअली अब जो विंडशील्ड है काफ़ी यूजफुल बना दिया है, ताकि अगर आप आउटडोर शूट कर रहे हैं, काफ़ी विंड वगैरह चल रहा है तो उसको ये मिनिमाइज़ कर सकता है। सो ये तो हो गए कुछ ऐसे बेनिफिट्स या जो इम्प्रूवमेंट्स है जो ओवर the time हुई हैं, बट कुछ फीडबैक जो मुझे लगता है कि शेयर करना चाहिए जो may be going forward Rode इसको इम्प्लीमेंट कर सकता है। सबसे पहली चीज़ है रिसीवर में मुझे ऑप्शन मिलता है गेन कंट्रोल करने का। एंड एक चीज़ मैं आपको सजेस्ट करूंगा, अगर आप already Rode Wireless Go 2 ले चुके हो और ये वीडियो देख रहे हो, इसको फर्मवेयर अपग्रेड ज़रूर कर लेना कनेक्ट करके rode का जो एप्लीकेशन है उसमें, because अब आपको बहुत ज़्यादा ऑलमोस्ट 10 ऑप्शन मिलते हैं अपना गेन कंट्रोल करने के लिए, स्टार्टिंग फ्रॉम 30 के आसपास जाता है और आप all the way up to 0 लेके आ सकते हो। I am using at -15 dB। Anyways, मैं आपको ये बता रहा था कि ये जो गेन कंट्रोल होता है ना, ये दोनों का साथ में हो रहा है, दोनों ट्रांसमीटर का। तो अगर मैं -15 करूँगा तो दोनों ट्रांसमीटर में साथ में होगा। I wish ये इंडिविजुअली हो सकता है, शायद सॉफ्टवेयर अपग्रेड से ये चीज़ हो पाए। अगर होती है then this is like the perfect wireless system. और एक और लास्ट चीज़ जो मैं यहाँ पे बोलना चाहूँगा वो है USB cables. अब देखो, सबसे बढ़िया चीज़ है आपको 3 केबल्स मिलती हैं USB, जिनको आप इंडिविजुअली यूज़ कर सकते हो चार्ज करने के लिए या अपने PC में या लैपटॉप में कनेक्ट करने के लिए। बट I wish, मैंने देखा है कुछ ऐसे ब्रांड्स हैं जो सिंगल केबल में 3 USB C type heads दे देते हैं, तो मुझे 3 डिफरेंट अडाप्टर्स यूज़ नहीं करने पड़ेंगे। तो मान लेते हैं अगर मैं सिर्फ चार्ज करना चाह रहा हूँ तो मुझे 3 USB input चाहिए अपने लैपटॉप या PC में। लैपटॉप्स में तो शायद आते भी नहीं है कहीं केस में, तो वो मुझे एक ड्रॉबैक लगा। अदरवाइज 3 इंडिविजुअल केबल्स हैं, ये प्लस पॉइंट भी है एक तरह से। सो that's it. आप कमेंट करके ज़रूर बताना आपको इसका परफॉर्मेंस कैसा लगा, how do you think Rode Wireless Go 2 looks like अगर आप इसको यूज़ करना चाह रहे हो। So that's it from this video. I see you in the next video. तब तक take care and keep clicking.